दोस्तों, अगर आपके फ़ोन में YouTube पर आपका बहुत ही ज़्यादा डाटा कंज्यूम हो जाता है, आप थोड़ी सी भी देर YouTube देखते हैं तो आपका बहुत ही ज़्यादा डाटा चला जाता है, तो आप इसको कैसे सही करेंगे ताकि आप YouTube चलाएं तो आपका उतना ज़्यादा डाटा ख़त्म ना हो। इसके लिए आपको क्या करना है, कुछ एक दो सेटिंग्स करनी पड़ेंगी। वो कैसे करेंगे, इसके लिए आप YouTube अपना ओपन कर लीजिए अपने फ़ोन में, और उसके बाद आपको क्या करना है, आपको अपनी प्रोफाइल वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। और इस पर क्लिक करने के बाद आपको एक ऑप्शन दिखेगा यहाँ पर सेटिंग्स का, आपको इस पर क्लिक कर लेना है। सेटिंग्स पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपको नया इंटरफेस मिल जाएगा। यहाँ पर आपको सबसे पहले तो एक ऑप्शन दिखेगा डाटा सेविंग का, आप इस पर क्लिक करिए। और इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे डाटा सेविंग मोड जो है इसको ऑन कर देना है। इससे होगा क्या, आप जो भी वीडियो देखेंगे तो वो बाय डिफ़ॉल्ट जो है आपके में क्वालिटी जो है हल्की लोअर क्वालिटी लगी होगी, आप उसको मैनुअली जो है बढ़ा सकते हैं। बट आप कोई भी नया वीडियो देखेंगे, कोई भी वीडियो पे क्लिक करेंगे तो बाय डिफ़ॉल्ट उसमें लोअर क्वालिटी ही सेट होगी, जिससे आपका डाटा बचे। आप कोई डाउनलोड वगैरह करेंगे तो उसकी भी क्वालिटी हल्की कम होगी, इससे आपका डाटा बचेगा, ठीक है। ये आप यहाँ पे ऑन कर दीजिए। उसके बाद आप यहाँ से बैक कर लीजिए और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा ऑटो प्ले का, आप इस पर क्लिक करिए और यहाँ पे ऑटो प्ले नेक्स्ट वीडियो का ऑप्शन आपको दिखेगा, आप इसको क्लिक करके यहाँ पर बंद कर दीजिए। इससे ये ऑन होगा तो होगा क्या, आपका कोई आप वीडियो देख रहे होंगे, जैसे ही वो ख़त्म हुआ तो ऑटोमेटिकली जो है नया वीडियो, नेक्स्ट वीडियो जो होगा वो चालू हो जाता है। आपको अगर देखना भी नहीं हो, हो सकता तब भी वो चालू हो गया, तो वो थोड़ा सा आपका डाटा तो ले ही लेगा जितना लोड हो जाएगा वीडियो। तो आपको यहाँ पे ये बंद कर देना है ताकि नेक्स्ट वीडियो ऑटोमेटिकली प्ले ना हो। उसके बाद आप यहाँ से बैक कर लीजिए, आपको क्लिक करना है जनरल पे। जनरल पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखेगा प्ले बैक इन फीड्स का, आपको क्या करना है, इस पर क्लिक करना है और इसको यहाँ पर ऑफ कर देना है। ये होता क्या है प्ले बैक इन फीड्स, आप जब अपने होम पेज पर होते हैं यूट्यूब के तो आपके में बहुत सारे वीडियोस आते हैं, वो ऑटोमेटिकली जहाँ पर भी आप रुक जाते हैं वो ऑटोमेटिकली चलने लगते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ये जब आप ऑफ कर देंगे तो वो ऑटोमेटिकली नहीं चलेंगे, ठीक है। इससे होगा कि आपका डाटा भी बचेगा, क्योंकि अगर आपके में ये ऑन होगा तो वो ऑटोमेटिकली कहीं पर भी आप रुकेंगे थोड़ी देर तो वो वीडियो चलने लगेगा, तो चलेगा तो आपका डाटा तो कंज्यूम करेगा ही। तो आप यहाँ पर ये बंद कर दीजिए ताकि वो ऑटोमेटिकली ना चले। और ये सब सेटिंग्स यहाँ पे कर दीजिए। उसके बाद आप अपने फ़ोन में YouTube को एक बार बंद कर दीजिए और फिर से ओपन कर लीजिए, ओके। तो यहाँ पे आपके में वो अब जो है डाटा इतना कंज्यूम नहीं करेगा। अगर वीडियो से हेल्प हुई हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस, ऐसे ही और भी वीडियोज़ देखने के लिए।